नमस्कार, आज हो चुका है 5 सितंबर। आइए जानते हैं 5 सितंबर की 10 बड़ी खबरों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बताएँगे पूरी खबर आपको विस्तार से, तो वीडियो अंत तक बने रहें। आपको बता दें कि सरकार का बड़ा ऐलान, एलपीजी गैस पर नहीं मिलेगा सब्सिडी, कारण जानकर आप भी चौंक जाएँगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बताएँगे ऐसी कौन सी कारण है एलपीजी गैस पर जिससे सुनकर आप भी चौंक जाएँगे, तो बताएँगे आपको विस्तार से। अगली बड़ी खबर आपको बता दें, इंडियन आर्मी भर्ती रैली 2020 यूपी में कोटे के लोगों के लिए सेना भर्ती रैली 5 अक्टूबर से, तो बताएँगे विस्तार से आपको। अगली बड़ी खबर, वैक्सीन आने के बाद भी आसानी से नहीं भागेगा कोरोना, हर साल लेनी पड़ सकती है दवा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें, आम आदमी को मिली राहत, पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर लगा ब्रेक, चेक करें नए रेट्स, तो बताएँगे आपको नए रेट्स आज के, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। साथ ही अगली बड़ी खबर, सीएम योगी ने युवाओं के लिए किया बड़ा ऐलान, अब जल्द मिलेगी नौकरी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें, भारत में फिर शुरू हो सकता है टिकटॉक, जापान की ये कंपनी ऐप खरीदने की तैयारी में है। तो आपको बताएँगे कौन सी कंपनी टिकटॉक खरीदने की तैयारी में, तो पूरी खबर आपको बताएँगे इसी वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही अगली बड़ी खबर, बिजली का बिल हो जाएगा जीरो, सिर्फ पचहत्तर सौ रुपये में लगवाएँ ये सिस्टम। तो आपको बता दें ऐसा कौन सा सिस्टम है जिससे बिजली का बिल जीरो हो जाएगा, तो बताएँगे आपको इसी वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही अगली बड़ी खबर, भारत में पहली बुलेट ट्रेन समुद्र के नीचे से गुजरेगी, कम सो जोर शोर से चल रहा है। तो आपको बता दें कि इसकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है, तो बताएँगे पूरी खबर आपको विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही अगली बड़ी खबर आपको बता दें, सोने की कीमतों में आई गिरावट, जानिए आज दिल्ली, पटना और लखनऊ के दाम, तो आपको बताएँगे विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही अगली बड़ी खबर, 6 सितंबर से पहले बारिश की संभावना बेहद हुई कम, बनी रहेगी बादलों की आवाजाही। आपको बता दें कि कौन रच रहा है pm modi पर हमले की साजिश, ईमेल मिलने के बाद जांच में जुटी खुफिया एजेंसियां, तो बताएँगे पूरी जानकारी आपको विस्तार से। चलिए चलते हैं पहली बड़ी खबर की ओर। तो इससे पहले अगर आपको बता दें कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके हमारे साथ बने रहें। आपको बता दें कि सरकार का बड़ा ऐलान, एलपीजी गैस पर नहीं मिलेगी सब्सिडी, कारण जानकर आप भी हो जाएँगे हैरान, तो बताएँगे आपको इसी वीडियो में। तो बता दें आपको घरेलू गैस और सब्सिडी को लेकर एक नया फैसला है जिसके तहत अब सब्सिडी मिलनी बंद हो जाएगी। हालाँकि आपको बता दें कि मई महीने से ही एलपीजी पर सब्सिडी नहीं मिल रही है, जबकि सिलेंडरों के दामों में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। आपको बता दें सरकार ने मई महीने से घरेलू गैस और सब्सिडी खत्म कर दिया, इसलिए बैंक अकाउंट्स में इसके पैसे नहीं आ रहे हैं। सब्सिडी को खत्म करने की सबसे बड़ी वजह है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अप्रैल में एलपीजी के दामों में भारी गिरावट के बाद मई में घरेलू सिलेंडर को बाजारों के दाम एक सौ बासठ दशमलव पचास रुपये घटाकर पाँच सौ इक्यासी दशमलव पचास रुपये कर दिया गया। आपको बता दें कि जिससे सब्सिडी और बिना सब्सिडी वाले सिलेंडर के दाम एक हो गए हैं। तो आपको बता दें, अगली बड़ी खबर, इंडियन आर्मी भर्ती रैली 2020 में कोटे के लोगों के लिए सेना भर्ती रैली 5 अक्टूबर से। तो बताएँगे पूरी खबर विस्तार से, तो वीडियो में तक बने रहें। बता दें आपको 5 से 15 अक्टूबर के बीच जाट रेजिमेंट सेंटर बरेली में सेना भर्ती रैली होगी। भर्ती रैली युद्ध विधवाओं के पुत्रों, जाट रेजिमेंट के भूतपूर्व एवं सेवारत सैनिकों व युद्ध के दौरान शहीद एवं घायल सैनिकों के पुत्र व सगे भाइयों के लिए होगी। इनके अलावा रैली में अन्य रेजिमेंट के भूतपूर्व एवं सेवारत सैनिकों, युद्ध के दौरान घायल सैनिकों के भाई पुत्र तथा कानूनी रूप से गोद लिए बच्चे तथा सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी भी भाग ले सकते हैं। आपको बता दें कि 5 अक्टूबर को सैनिक सामान्य ड्यूटी की भर्ती होगी, इसमें खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। जिन खिलाड़ियों को 2 मार्च से 5 मार्च 2020 तक वॉलीबॉल, बास्केट, बॉक्सिंग तथा गोलीबारी खेल प्रशिक्षण के दौरान शॉर्टलिस्ट किया गया है, वह भी इसमें शामिल हो सकते हैं। तो आपको बता दें कि 14 अक्टूबर को सैनिक ट्रेड ट्रेड्समैन के लिए भर्ती होगी। आपको बता दें 6 से 8 अक्टूबर के बीच यूपी की भर्ती। आपको बता दें कि 6 अक्टूबर से को सैनिक सामान्य ड्यूटी के लिए आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद, अंबेडकर नगर, अमेठी, अमरोहा, आजमगढ़, गोंडा, गोरखपुर, हमीरपुर, हरदोई, हाथरस, जौनपुर, झांसी, कन्नौज, कानपुर नगर, काशी, रामनगर, कौशाम्बी, लखीमपुर खीरी, कुशीनगर, ललितपुर, लखनऊ, महाराजगंज, महोबा, मैनपुरी, मेरठ के अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। आपको बता दें कि 7 अक्टूबर को बागपत, बहराइच, बलिया, बलरामपुर, बांदा, बाराबंकी, बरेली, बस्ती, बदायूं, भदोही, बुलंदशहर, मिर्जापुर, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, जालौन आदि देश भी 7 अक्टूबर को ले सकते हैं भर्ती। तो आपको बता दें कि अगली बड़ी खबर निकल के आ रही है, वैक्सीन आने के बाद भी आसानी से नहीं भागेगा कोरोना, हर साल लेनी पड़ सकती है दवा। तो बताएँगे विस्तार से, तो वीडियो में तक बने रहें। बता दें आपको कोरोना वायरस के खिलाफ पूरे देश में जंग जारी है। इस बीच वैक्सीन को लेकर भी कवायद जारी है। आपको बता दें कि ताज़ा खबर यह है कि वैक्सीन आने के बाद भी कोरोना महामारी आसानी से दूर होने वाली नहीं है। हो सकता है कि इसका टीका लोगों को हर साल लगाना पड़े, यह संकेत I S M R ने दिए हैं। आपको बता दें कि आई सी एम आर के महानिदेशक डॉक्टर बलराम भार्गव ने फ्लू और इन्फ्लुएंजा के वायरस का उदाहरण दिया, जिनसे बचने के लिए हर साल टीका लेना जरूरी होता है। आपको बता दें कि कोरोना एंटीबॉडी की शरीर में मौजूदगी की समय सीमा पर डॉक्टर भार्गव का कहना है कि अभी इस संबंध में स्पष्ट रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता है, चूँकि यह वायरस नया है और इसके आए अभी छः सात महीने ही हुए हैं, इसलिए इस संबंध में बहुत वैज्ञानिक तथ्य सामने नहीं आए हैं। आपको बता दें कि अगली बड़ी खबर, आम आदमी को मिली राहत, पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर लगा ब्रेक। बताएँगे आपको विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें।
आपको बता दें कि सरकारी तेल कंपनियों ने लगातार तीसरे दिन पेट्रोल की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया, लेकिन बहुत दिन बाद कल तेल कंपनियों ने डीजल की कीमत में प्रति लीटर सोलह पैसे तक की कमी की थी। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों के चलते घरेलू बाजार में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में ये बढ़ोतरी हो रही है या फिर कोई बदलाव नहीं होता। आपको बता दें कि बीते सत्रह दिनों में पेट्रोल की कीमतें एक दशमलव पैंसठ रुपये प्रति लीटर बढ़ गई है। अगर राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल के दाम की बात करें तो आज बयासी दशमलव आठ रुपये प्रति लीटर और डीजल की कीमत तिहत्तर दशमलव चालीस रुपये प्रति लीटर रोजाना सुबह छः बजे से ही नई दरें लागू हो जाती हैं। तो आपको बता दें कि सरकारी तेल कंपनियों ने लगातार तीसरे दिन पेट्रोल की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया, लेकिन बहुत दिन बाद कल तेल कंपनियों ने डीजल की कीमत में प्रति लीटर सोलह पैसा की कमी की थी। आपको बता दें कि पेट्रोल व डीजल के दाम में एक्साइज ड्यूटी, डीलर कमीशन और अन्य चीज़ें तो जोड़ने के बाद इसका दाम लगभग दो गुना हो जाता है। आपको बता दें कि पिछले महीने सिर्फ डीजल ही हुआ था महंगा। तो बताएंगे पूरी खबर विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। आपको बता दें कि बीते जुलाई में सरकारी तेल कंपनियों ने सिर्फ डीजल का दाम ही बढ़ाया था। उस दौरान 10 किस्तों में डीजल के दाम बढ़ाए गए थे। उससे डीजल एक दशमलव साठ रुपये प्रति लीटर महंगा हो गया। आपको बता दें कि पेट्रोल की बात करें तो उस महीने इसकी कीमत में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। साथ ही आपको बता दें कि पेट्रोल डीजल की कीमत में इसलिए होता है। आपको बता दें बदलाव अंतर्राष्ट्रीय ईंधन बाजार में पेट्रोल डीजल की कीमत में बदलाव का असर सीधा घरेलू बाजार पर देखने को मिलता है। इसके अलावा विदेशी मुद्रा दरों के साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड की कीमतें क्या हैं, इस आधार पर रोज पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बदलाव होता है। अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि सीएम योगी ने युवाओं के लिए किया बड़ा ऐलान, अब जल्द मिलेगी नौकरी। तो बताएंगे पूरी खबर विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। आपको बता दें कि यूपी के बढ़ती बेरोजगारी को दूर करने के लिए सीएम योगी ने बड़ा ऐलान किया है ताकि राज्य में रहने वाले युवाओं को जल्द से जल्द नौकरी मिल सके और उन्हें नौकरी मिलने में किसी प्रकार की दिक्कत का सामना करना न पड़े। आपको बता दें कि खबर के मुताबिक सीएम योगी ने कहा कि केंद्र की तरह यूपी में भी सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए एक एजेंसी का गठन किया जाए। इस गठन के बाद यूपी में भी सभी भर्ती परीक्षाओं के संचालन के लिए सिर्फ एक एग्जाम लिया जाएगा। आपको बता दें कि लोगों को इसके आधार पर ही नौकरी मिलेगी। उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द इस एजेंसी का गठन किया जाए। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश सरकार के विभागों और उपक्रमों में भर्ती परीक्षाएं नियमित एवं समयबद्ध ढंग से होनी चाहिए। आपको बता दें कि ताकि युवाओं को समय पर नौकरी मिल सके। आपको बता दें कि यूपी में नौकरी के लिए कई सारे विभाग हैं। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश लो, लोक सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, माध्यमिक शिक्षा एवं चयन बोर्ड, बेसिक शिक्षा विभाग जैसे कई विभाग हैं जिनके द्वारा भर्ती निकाली जाती है। साथ ही अगली बड़ी खबर, भारत में फिर से शुरू हो सकता है टिकटॉक। जानेंगे पूरी खबर को विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। आपको बता दें कि जापान की कंपनी सॉफ्टबैंक ग्रुप कॉर्प भारत में टिकटॉक को खरीदने की तैयारी कर रहा है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सॉफ्ट बैंक इसके लिए पूरी सक्रियता के साथ भारतीय साझेदारों को तलाश रही है। पिछले एक महीने के दौरान सॉफ्ट बैंक ने रिलायंस की जियो इन्फोकॉम लिमिटेड और भारतीय एयरटेल लिमिटेड के प्रमुखों के साथ बात की भी की है। आपको बता दें कि टिकटॉक की parent company ByteDance limited में सॉफ्ट बैंक की हिस्सेदारी है। साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रीय सुरक्षा के कारण भारत समेत कई देशों में टिकटॉक पर प्रतिबंध लगा दिया है। इस बारे में सॉफ्ट बैंक बाइट डांस रिलायंस और भारतीय एयर एयरटेल ने टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। भारत समेत कई देशों में टिकटॉक पर लगाया गया बैन। आपको बता दें कि भारत चीन विवाद के बाद भारत द्वारा उनहत्तर चाइनीज़ ऐप बैन लगने से चाइनीज़ कंपनियों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। साथ ही अगली बड़ी खबर आपको बता दें, बिजली का बिल हो जाएगा ज़ीरो, सिर्फ़ पचहत्तर सौ रुपए में लगवाएँ ये सिस्टम। तो बताएँगे पूरी खबर को विस्तार से, तो वीडियो में तक बने रहे। आपको बता दें कि हर महीने बिजली का बिल इतना ज़्यादा क्यों आता है, इस यक्ष प्रश्न का उत्तर तो बिजली का बिल भेजने वालों के पास ही हो, नहीं होगा। तो आपको बता दें कि इसलिए बिजली का बिल घटाने की जुगत में जुटने से अच्छा है कुछ ऐसा किया जाए कि बिजली का बिल ही ना आए। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसा हो सकता है क्योंकि इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं बल्कि सोलर साइंस है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि सोलर एनर्जी बड़ी तेज़ी से गाँव, कस्बों और शहरों में अपनी पैठ बना रहा है। भारत सरकार भी अक्षय ऊर्जा को लेकर कई योजनाएँ चला रही है। पानी या कोयले से बनने वाली बिजली पर हमारी निर्भरता कम हो, इसके लिए केंद्र समेत तमाम राज्य सरकारें भी सौर ऊर्जा पर सब्सिडी दे रही हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आज खेत खलिहानों से लेकर घर, दफ्तर, फैक्ट्री में तो सौर ऊर्जा का इस्तेमाल ही हो रहा है। तो आपको बता दें कि बस, कार, ट्रेन तक अब सौर ऊर्जा से ही चल रही हैं। आपको बता दें कि ऐसे मिलेगा बिजली बिल से छुटकारा। तो आपको बताएँगे पूरी खबर विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। बता दें आपको सोलर एनर्जी योजना की इस कड़ी में हरियाणा सरकार ऊर्जा के क्षेत्र में घर को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सौर ऊर्जा को बढ़ावा दे रही है। साथ ही आपको बता दें कि अगली बड़ी खबर है, भारत की पहली बुलेट ट्रेन समुद्र के नीचे से गुजरी। तो बताएँगे पूरी खबर विस्तार से, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। आपको बता दें कि भारत की पहली बुलेट ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद के बीच चलने वाली इस 508 किलोमीटर लंबे रूट पर दिसंबर 2023 से देश की पहली बुलेट ट्रेन शुरू करने की सरकार की योजना है। आपको बता दें कि और इसका काम ज़ोर शोर से चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताएँगे अगली बड़ी खबर, सोने की कीमतों में आई गिरावट, जानिए आज दिल्ली, पटना और लखनऊ के दाम। जी हाँ दोस्तों, आपको बताएँगे पूरी खबर विस्तार से। भारत में आज सोने की कीमतें चौवन हज़ार साठ, चौवन हज़ार छः सौ रुपये से गिरकर चौवन हज़ार एक सौ दस रुपये प्रति ग्राम हो गई है, जबकि चांदी सड़सठ हज़ार दो सौ रुपये प्रति किलो से घटकर पैंसठ हज़ार छः सौ रुपये हो गई है। आपको बता दें कि नई दिल्ली में 22 कैरेट सोने की कीमत उनचास हज़ार छः सौ रुपये प्रति 10 ग्राम और चेन्नई में अड़तालीस हज़ार सात सौ सत्तर रुपये हो गई है। तो आपको बता दें कि एमसीएक्स पर अक्टूबर का सोना वायदा ज़ीरो दशमलव सोलह प्रतिशत गिरकर पचास हज़ार सात सौ बयालीस रुपये प्रति दस ग्राम पर आ गया। चांदी सितंबर वायदा चौंसठ हज़ार सात सौ सत्रह रुपये प्रति किलोग्राम पर रही है। आपको बता दें कि अगली बड़ी खबर है, छः सितंबर से पहले बारिश की संभावना बेहद कम बनी रहेगी, बादलों की आवाजाही। जी हाँ दोस्तों, तो आपको बता दें मौसम विभाग का ताज़ा अपडेट बताता है कि 6 सितंबर से पहले पूरे प्रदेश में बारिश की कोई ज़्यादा संभावना नहीं है। अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि कौन रच रहा है पीएम मोदी पर हमले की साजिश, तो बताएंगे पूरी खबर आपको विस्तार से। केंद्रीय जांच एजेंसी एनआई ने 8 अगस्त को एक ईमेल केंद्रीय गृह मंत्रालय को लिखा, जिसमें एक महत्वपूर्ण सूचना दी कि प्रधानमंत्री narendra modi पर जान के खतरे की आशंका है। प्रधानमंत्री को जान से मारने के लिए कोई साजिश रच रहा है। लिहाजा मामले की जानकारी मिलने के बाद गृह मंत्रालय द्वारा खुफिया एजेंसियों सहित जांच एजेंसियों के साथ उस मेल को साझा किया गया है। आपको बता दें कि इस मामले में सतर्कता के लिए सूचित किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि दरअसल एनआई आई को एक ईमेल एक मेल के मार्फत से ये जानकारी प्रदान की गई थी। हालांकि उस मेल को भेजने वाला कौन है और क्यों वो प्रधानमंत्री मोदी को निशाना बनाना चाहता है, इस मसले पर कोई भी जानकारी उस मेल में नहीं दी गई है। आपको बता दें कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की तमाम बड़ी खबरें आपको डेली मिलती रहें। तो आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई खबरों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।